गुद मॉरिंग पिपी बन क्लास हवाई ली बेटा कैसे हैं आप सब आज बेटा आपकी मैठ की क्लास में काउंटिंग करेंगे 21 to 30 क्या करेंगे 21 to 30 तक की काउंटिंग करेंगे ठीक है चलिए स्टार करते हैं तो हमें क्या करना मिटा काउंटिंग करनी है 21 to 30 तो 21 से लेके 30 तक की काउंटिंग पे सबसे पहले हम क्या राइट करेंगे 21 21 21 21 21 21 2 2 22 22 23 23 23 22 23 23 24 24 24 24 25 25 25 25 हमने राइट कर लिए है नेस्ट हम करेंगे 26 to 30 ओके 25 25 25 से नेस्ट क्या आएगा 26 26 26 26 27 27 27 27 28 28 28 29 29 29 29 30 30 30 30 तो बेटा हमने 21 से लेके 30 तकी कौंटिक अपनी राइट कर ली है कंप्लीट कर ली है 21 21 22 22 23 23 24 25 25 26 26 27 27 28 28 28 28 29 29 30 30 30 तो यह है बेटा बीपीवन क्लास 21 2 30 हट की आपकी काउंटिंग ध्यान से देखेंगे सभी ध्यान से देखिए काउंटिंगे अभी इसको हम प्रीट करेंगे 2 2 21 2 2 22 2 3 23 2 4 24 2 2 5 25 2 6 26 2 7 27 2 8 28 2 9 29 3 3 0 30 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 21 29 29 30 29 30 22 22 23 22 24 25 26 27 27 28 29 30 Clear है? Samaj, I have to be in class? 21 से लेके 30 तक की काउंटिंग समझ आई आपको ज्यान से देखेंगे बौर्ड पे बिटा हंजी ज्यान से देख रहे हैं कां तक की काउंटिंग की है 21 टू 30 तक की 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 तो ये बिटा आपकी काउंटिंग आपने अपनी मैट की नोट बुक में टॉपिक डालना है 21 टू 30 काउंटिंग अपनी नोट बुक में काउंटिंग राइट करनी है और साथ में काउंटिंग को लर्न भी करना है समझ आ रहा है पिपी वन क्लास क्या क्या करना है आपने काउंटिंग लिखनी है मैट की नोट बुक में और राइट करनी है और राइट करनी है ओके क्लियर थैंक यू